हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है Laxmi kitchen में एक नई वीडियो के साथ। तो फ्रेंड्स, आज हम बना रहे हैं गाजर मटर की बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रेसिपी। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर आधा के जी गाजर है, जिसको मैंने अच्छे से वॉश करके छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है और मटर को मैंने छील लिया है। तो फ्रेंड्स, बनाना स्टार्ट करते हैं आज की रेसिपी गाजर मटर। तो सबसे पहले मैंने एक ले लिया है कुकर और कुकर को हमें गैस पे रख दिया है। गैस को मैंने ऑन कर लिया है और अभी आप देख सकते हैं कुकर में डालेंगे ऑयल। ऑयल हमने यहाँ पर सरसों का यूज़ किया है, तो आप चाहें तो इसकी जगह रिफाइंड का भी यूज़ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज हम gajar matar ki sabji एक अलग तरीके से बना रहे हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बाउल ले लिया है। बाउल में डालेंगे मसाले। तो मसालों में सबसे पहले हल्दी पाउडर और धनिया पाउडर एक चम्मच, नमक स्वाद के अकॉर्डिंग, लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच। अब इस चीज़ में एक सीक्रेट चीज़ डालेंगे, इससे जो हमारी gajar matar ki sabji है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक चम्मच हमने लिया है बढ़िया सा फ्रेश दही, बिल्कुल गाढ़ा गाढ़ा जमा हुआ हमारा दही है और सुबह का ताज़ा दही है। और इधर ऑयल भी हमारा अच्छा सा गर्म हो चुका है। ऑयल में डाल दिया है मैंने एक चम्मच जीरा। जीरा हमारा अच्छा सा चटक कर तैयार हो रहा है। इधर हमने मसाले को तैयार कर लिया है दही डालकर। आज हम दही वाला मसाला बनाएंगे और gajar matar ki sabji बहुत ही टेस्टी बनती है, क्योंकि आप सभी को पता है गाजर मीठी होती है। तो गाजर को खट्टी बनाने के लिए हमने यहाँ पर दही का यूज़ किया है और इससे जो सब्जी का टेस्ट आएगा फ्रेंड्स आप मानेंगे नहीं, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनेगी। तो इस सब्जी को आप ज़रूर बना कर देखिए। तो सबसे पहले हम गाजर को फ्राई कर लेते हैं। तो गाजर को मैंने ऑयल के अंदर डाल दिया है। तो फ्रेंड्स, जो मेरे चैनल में नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इसके आगे जो बेल आइकन बटन है उसे प्रेस कर दीजिए ताकि आगे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। आप देख सकते हैं सारी गाजर मैंने डाल दी है। गाजर को हम अच्छा सा फ्राई करेंगे, इसको अच्छा सा चलाते रहेंगे ताकि ये अच्छी सी फ्राई हो जाए ऑयल के अंदर। और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि मैंने जो ये gajar matar ki sabji दही वाली कैसे बनाई है। और जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद। तो अभी आप देख सकते हैं गाजर मैंने पूरी इसके अंदर डाल दी है। इसी के साथ हम इसमें डाल देंगे हरी मटर, जो हमने हरी मटर ली है वो भी इसमें डाल देते हैं। तो अभी आप देख सकते हैं पूरी हरी मटर भी हमने इसमें डाल दी है। अब इन सारी चीज़ों को अच्छा सा मिक्स करेंगे और इनको अच्छा सा फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में बने रहें और अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगे गाजर मटर की तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कर, करना मत भूलना। तो अभी आप देख सकते हैं गाजर का कलर देखिए, ऑयल में डालते ही गाजर का कलर कितना सुंदर और कितना प्यारा आ चुका है। तो फ्रेंड्स, सर्दियों के मौसम में gajar matar ki sabji बहुत ही हेल्दी होती है, बहुत ही अच्छी बनती है और गाजर मीठी होती है, इसी वजह से इसके अंदर हमने ये चीज़ें डाली गई है। तो आप देख सकते हैं इसमें मैं थोड़ी सी हींग भी डाल रही हूँ। हींग से भी हमारी जो सब्जी है बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो अभी आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर आधा चम्मच के करीब हींग डाल दी है।
बहुत ही टेस्टी बनती है हींग से सब्ज़ी। हींग सभी सब्जियों में डाला कीजिए और सर्दियों के मौसम में हींग की सब्ज़ी खाना बहुत ही टेस्टी होता है, बहुत ही हेल्दी होता है। तो ये हमारे डाइजेशन को भी कंट्रोल रखती है और हींग से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। तो आप देख सकते हैं हरी मटर और जो हमारी गाजर थी वो अच्छी सी फ्राई हो चुकी है और मसाला हमने तैयार पहले से ही कर रखा है दही के साथ। तो इसमें हमें अब क्या करना है, थोड़ा सा मसाला जो हमने तैयार किया था वो मसाला इसके अंदर डाल देंगे। तो अभी आप देख सकते हैं एकदम प्यारा सा गाढ़ा सा हमारा पेस्ट हो चुका है, एकदम दही के साथ हमने इसको अच्छा सा मिक्स कर लिया था बिल्कुल। अभी इसमें मसाले के अंदर जो कटोरी थी उसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे ताकि जो मसाला हमने तैयार किया वो सारा मसाला इसमें चला जाए। इस सब्जी के अंदर हमने लहसुन का और प्याज का बिल्कुल भी यूज़ नहीं किया है, ना ही हमने इसमें टमाटर का यूज़ किया है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितनी शानदार और कितनी प्यारी सब्जी बनेगी। ये सब्जी कोई अगर लहसुन प्याज नहीं खाता हो तो भी आप इस तरीके की सब्जी बनाइए और इससे बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। और gajar matar ki sabji जो अगर नहीं खाता हो, अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तो वो भी gajar matar ki sabji ज़रूर खाएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। और ये देखिए फ्रेंड्स कितनी शानदार हमारी सब्जी बन चुकी है। इसमें मैंने देखिए थोड़ा सा पानी जो मसाले वाली कटोरी थी उसी को मिक्स करके डाला है इसमें, ताकि इसमें जो ग्रेवी के साथ हमारी gajar matar ki sabji बनेगी तो बहुत ही टेस्टी बनेगी। अभी सारी सब्जी को मिक्स कर देते हैं और इसमें हम एक विसल लगाने तक इसको ढक्कन लगा के छोड़ देते हैं। आप चाहे तो इसको बगैर ढक्कन के भी बना सकते हैं, लेकिन मैं इसमें ढक्कन लगा रही हूँ और एक सीटी आने तक ही हम इसको पकाएंगे, ज़्यादा नहीं लगाएंगे, नहीं तो जो गाजर है वो गल जाएगी। इससे हमारी जो गाजर गलेगी भी नहीं और खड़ी खड़ी रहेगी और हमारी जो गाजर की सब्ज़ी है वो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो आप देख सकते हैं सब्जी हमारी बनकर रेडी हो चुकी है। आपको मैं भी चेक करके दिखाती हूँ। देखिए इसमें ग्रेवी बिल्कुल हल्की हल्की ग्रेवी है और ज़्यादा ग्रेवी भी नहीं है और कितनी शानदार हमारी सब्जी बनकर तैयार हुई है। तो अब सब्जी को गैस का फ्लेम कर देते हैं बंद और सब्जी को करते लेते हैं अलग बर्तन में सर्व। तो फ्रेंड्स देखिए कितनी प्यारी लग रही है हमारी सब्जी, बिल्कुल हल्की हल्की ग्रेवी के साथ। तो ज़्यादा हमें ग्रेवी भी नहीं चाहिए और एकदम ड्राई भी नहीं चाहिए, बिल्कुल ऐसी गुली गुली सब्जी बहुत ही टेस्टी लगती है। और ये देखिए फ्रेंड्स सब्जी को मैंने अलग बर्तन में कर लिया है सर्व। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो पर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो फ्रेंड्स मिलते हैं एक ऐसी ही सिंपल सी और आसान सी रेसिपी के साथ Laxmi kitchen. तब तक के लिए धन्यवाद, बाय बाय। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आज की ये दही वाली gajar matar ki sabji आपको कैसी लगी। ऊपर से गार्निश के लिए थोड़ा सा हरा धनिया इसमें डाल देते हैं, ये ऑप्शनल है पूरी तरीके से। अगर आपको अच्छा लगे तो आप डाल दीजिए, वरना स्किप भी कर सकते हैं। Thank you.